नमस्कार, यह हमारा पूरा विश्वास है कि भोजपुरी समाजों के लोग जहाँ भी जाते हैं अपनी कीर्ति का फैलाव करते हैं, अपनी प्रतिभा का फैलाव करते हैं और अपने श्रम का मूर्त रूप में उपयोग करते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि जो भोजपुरी लोग हैं उन्होंने दुनिया के अनेक हिस्सों को नए तरीके से सृजित किया है। आप चाहे मॉरिशस को ले लें, चाहे आप सूरीनाम को ले लें, चाहे फिजी को ले लें, चाहे गयाना को ले लें, नेपाल के बहुत सारे हिस्सों को भोजपुरी लोगों ने सृजित किया है। अगर हम दुनिया में मान पा सकते हैं तो उसके पीछे सबसे बड़ी बात है हमारे श्रम का सौंदर्य और हमारी प्रतिभा का उपयोग। हमें चाहिए कि हम अपने समाजों को भी, जो हमारे उत्तर प्रदेश और बिहार के समाज हैं, भोजपुरी समाज हैं, मैथिली समाज हैं, मगही समाज हैं, उनको हम रिक्रिएट करें, पुनर्सृजित करें। हमें पूरा विश्वास है कि जिस समय हम अपने समाजों को पुनर्सर्जित करेंगे, अपने समाजों से रोज़गार को क्रिएट करेंगे, अपने प्रदेश को, अपने समयों को नए तरीके से सृजित कर पाएंगे, नई धारा दे पाएंगे, नई दिशा दे पाएंगे, तो हमारे घर में भी हमारा मान होगा और पूरी दुनिया में भी हमारा मान और बढ़ता चला जाएगा। इसलिए मेरा अनुरोध रहता है पूरे समाजों से, अपने भोजपुरी समाजों से, कि आप खुद का सम्मान करना शुरू करें, अपने श्रम के वैभव को फैलाएं, अपने ज्ञान की दीप्ति को फैलाएं और अपनी समझ का विस्तार करें। साथ ही जहाँ भी जाएं निष्ठा से काम करें जैसे आप काम कर रहे हैं। दूसरे समाजों से मेरा कहना यह है कि आप भोजपुरी समाजों का मान करें, क्योंकि ये लोग श्रमजीवी हैं, मेहनती हैं, बुद्धि सापेक्ष हैं और आपके साथ कोऑपरेट करने वाले हैं। अपने जो भोजपुरी समाजों के प्रदेश हैं, उत्तर प्रदेश और बिहार, वहाँ के लोगों से मेरा कहना है कि हम अपना रोज़गार अगर अपने घर में क्रिएट कर लें, अपने प्रदेश में क्रिएट कर लें, सृजित कर लें, तो कोई औचित्य नहीं है कि हमें बाहर मान ना मिले। इसलिए हमें अपने घर को भी संशोधित करना है, अपने घर को भी उचित बनाना है और दूसरे समाजों में भी मान पाना है। जब भी हम कहीं भी बाहर मान पाते हैं तो हम अपनी मेहनत से, अपने लगन से, अपनी प्रतिभा से, सारे समाजों के संयोजन से मान पाते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया में हमारा जो नाम हुआ है भोजपुरी समाजों का, वो हमारे कविता से, हमारे गीतों से, हमारे भोजपुरी के जो म्यूज़िक है, हमारी जो समझ है, हमारी जो मेहनत है, उसके वजह से हुआ है। हम उसको और सम्मानित करें और मेहनत से उस कार्य को करें, हमें निश्चित रूप से मान और मिलता जाएगा, हमारी क्षमता बढ़ती जाएगी। नमस्कार।